हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो पे। दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम है, अभी पूरे भारत में जो है वो आयुष्मान कार्ड बन रहा है। और दोस्तों, आयुष्मान कार्ड बन जाने के बाद से प्रति परिवार प्रति वर्ष जो है पांच लाख रुपए तक का आपको हेल्थ इंश्योरेंस मिलता है। मतलब आप पांच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज जो है पूरे परिवार का करा सकते हैं। तो दोस्तों, काफी लोग परेशान गए हैं कि हमारा आयुष्मान हेल्थ कार्ड योजना में हमारा नाम है कि नहीं है। काफी लोग इसको लेके परेशान हैं, उनको मालूम ही नहीं है कि इस योजना का लिस्ट कहां है, कैसे मिलेगा, उस लिस्ट में उनका नाम है कि नहीं है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि कैसे जो है आप इस योजना के अंतर्गत अपना नाम जो है सर्च कर सकते हैं कि आपका प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत कार्ड जो बन रहा है उसमें उस लिस्ट में आपका नाम है कि नहीं है। तो दोस्तों, वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। साथ ही में हमारे चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको करना है कि आपको यहां पे अपने मोबाइल या अपने लैपटॉप में कोई सा भी एक इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है और दोस्तों यहां पे आपको सर्च करना है P M P M J A Y dot G O V dot in. दोस्तों, इस वेबसाइट का लिंक जो है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं। तो दोस्तों, अगर आप इस वेबसाइट को नहीं ओपन कर पा रहे हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो वेबसाइट दिया गया है उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पर रीडायरेक्ट हो सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों, यहां पे आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके आप इस वेबसाइट को नोट कर सकते हैं P M J A Y dot G O V dot in. दोस्तों, आपको इसी वेबसाइट को जो है वो ओपन करना है। ये एक गवर्नमेंटेड वेबसाइट है। दोस्तों, वेबसाइट ओपन होने के बाद से आपको कुछ मेन होम इंटरफेस कुछ इस टाइप से मिलेगा। अभी दोस्तों यहां पे आपको एक मीनू का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों यहां पे आपको मीनू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहां पे आपको पोर्टल्स में आपको आयुष्मान मित्र पे आपको क्लिक कर देना है। आयुष्मान मित्र पे क्लिक करते ही यहां पे आपको एक नया टैब ओपन हो जाएगा। दोस्तों, इसको आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और दोस्तों यहां पे आप देखेंगे to download the list of Ayushman Bharat PMJAY beneficiary of your village block district. दोस्तों यहां पे आप देख सकते हैं, यहां से आप अपना डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और विलेज को फाइंड करके आप अपने गांव का जो है लिस्ट निकाल सकते हैं। तो यहां पे दोस्तों क्लिक here पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक here पे क्लिक करते एक नया टैब ओपन होगा। नया टैब ओपन होने के बाद से दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है, यहां पे आपको अपना कोई सा भी एक मोबाइल नंबर टाइप कर देना है और मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद से आपको गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। गेट ओटीपी पे क्लिक करते ही दोस्तों यहां पे आप देख सकते हैं OTP has been sent your mobile number. जो आपने मोबाइल नंबर दर्ज किया है उस पे ओटीपी सेंड हो गया है।
अब दोस्तों यहाँ पे उस ओटीपी को फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद से इस कैप्चा कोड को इसमें आपको भर देना है और भरने के बाद से दोस्तों आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपको सेलेक्ट नेम में जो भी आपके स्टेट का नाम होगा आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट कर देना है। डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम होगा आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर देना है। ब्लॉक में दोस्तों जो भी आपका ब्लॉक है, जैसे अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो यहाँ पे आपको ब्लॉक सेलेक्ट करना है। अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो आपको यूएलबी जो है वो सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख लीजिएगा ग्रामीण और शहरी के लिए यहाँ पे अलग अलग टाइप्स जो है वो दिए हुए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे ब्लॉक नेम में जो भी आपका ब्लॉक है आपको अपना ब्लॉक जो है वो सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको विलेज नेम में जो भी आपका विलेज है आपको अपना विलेज यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। और सेलेक्ट करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च वाले बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपको एक देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक डाउनलोड पीडीएफ का यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों ये जो पीडीएफ फ़ाइल बना हुआ है इस पे आपको क्लिक करके आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों इस पे क्लिक करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं ये फ़ाइल हमारे में डाउनलोड हो गया है। अब इसको हम ओपन करते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये लिस्ट पूरी ओपन हो गई है। दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको फैमिली आईडी मिल गया है। इसी फैमिली आईडी से जो है आप अपने नजदीकी सीएससी सेंटर पे बनवा सकते हैं, आप अपने गांव के आशा वर्कर से आप इसे बनवा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं नाम, यहाँ पे नाम इंग्लिश में हिंदी में दोनों दिया हुआ है। फादर नेम इंग्लिश में हिंदी में दोनों में दिया हुआ है। मदर का भी नाम है, मदर का भी नाम इंग्लिश हिंदी दोनों में दिया हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं कार्ड क्रिएटेड, यहाँ पे एन और वाई जो है ये इसका कोई मतलब नहीं है, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। बाकी ये सारा जो है वो रूरल क्षेत्र का है। तो दोस्तों आप इस लिस्ट में आप अपना नाम देख लेंगे और नाम देखने के बाद से जहां भी आपका जो नाम है, आपके यहाँ आगे का जो ये आपको फैमिली आईडी दिया हुआ है, ये फैमिली आईडी आप इसे नोट कर लेंगे और इससे आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर और अपने गांव के आशा वर्कर से जो है दोस्तों आप इससे अपना कार्ड बनवा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे जो है आप अपने लिस्ट में, आयुष्मान भारत लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको ये जानकारी हमारी काफी पसंद आएगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और दोस्तों ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों अपने फैमिली में शेयर करें ताकि और भी लोगों की मदद हो सके। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन हिट करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।